Hello good morning all of you. आज अपन पढ़ रहे हैं कौन सा subject moral education. Moral education में सब्जेक्ट है अपना God has made your special मतलब भगवान जी ने आपको बनाया तो आप बहुत स्पेशल हो। गॉड, अब देखिए इसमें क्या लिखा हुआ है, God has made you a very special. God यानी भगवान, मेड यानी बनाना, वेरी यानी वेरी यानी बहुत और स्पेशल यानी अच्छे। आप बहुत स्पेशल हो, अच्छे हो। एंड यूनिक चाइल्ड, यूनिक मतलब अनोखा। आप गॉड ने आपको बनाया तो आप स्पेशल और यूनिक चाइल्ड हो। Your name is as unique as you. आपका नाम आपके आपसे भी ज़्यादा यूनिक है। आपका नाम जो है वो आपसे भी ज़्यादा यूनिक है, जिससे आपको कोई पर्सन आपको पुकारा जाता है। अगर आपको कोई स्पीक कर रहा है तो वो कैसे करेगा, आपके नाम से करेगा, तो वो आपका नाम आपसे पहले यूनिक हुआ। ओके, अब आगे देखते हैं। God has given you a beautiful family. God ने आपको आपको ब्यूटीफुल फैमिली, ब्यूटीफुल यानी सुंदर, गिवन यानी देना और फैमिली यानी परिवार। गॉड ने आपको सुंदर परिवार दिया है। लविंग, लविंग यानी प्यार करने वाले, पेरेंट्स यानी अपने माता पिता, पेरेंट्स यानी अपने माता पिता, एंड सिबलिंग यानी माँ की संतान। आप एक मम्मी की बच्चे हो तो आप क्या हो गए, मम्मी के बच्चे। सिबलिंग यानी होता है माँ की संतान। तो लविंग पेरेंट्स दिए गॉड ने आपको, एंड सिबलिंग प्यार करने वाले पेरेंट्स और माँ की संतान आपको बनाया है। ये अपना चैप्टर था, आपको समझ में आया? आप गॉड ने आपको बनाया तो आप बहुत ही स्पेशल हो, यूनिक हो। यूनिक यानी अनोखा। यूर नेम, आपका नाम जो है वो आपसे भी ज़्यादा यूनिक है। Had has given, God has given you a beautiful family. God ने आपको सुंदर परिवार दिया है, लविंग पेरेंट्स दिए हैं और सिबलिंग मतलब माँ की संतान दिया। अब आपको मैंने ये चैप्टर समझाया, अब अपन इसको कल आगे देखेंगे। अभी इसको आपको पढ़ना है और समझना है। ओके बच्चों, thank you, have a nice day.